नमस्कार किसन भाहियो, आज एक व्य व्य वट्स जो मेरा यूट्यूब चैनल देखके मेरा नर्सरी में विजिड किया है जो विहार में रहने वला है इनका कश्मीरी एप बेर का फार्मी करना है तो ihnहोंने कितना एकर जमिन में करेगा सबींधीसक्स हो गया है मेरा singular विजड करके उन्होंने देखा है फल कैसा लागा है जुन मैना में लगा हुआ पेड़ है इसमें कितना अच्छा फ्रूटिंग आया है इनका इंप्रेशन कैसा लागा है इसका बारे में बात करेंगे आपका पूरा इंट्रोड्यूस कीजिए आपका नेम और आपका कहां से रहने वा और यहां जो हम आज आये हैं आपका ग्रीन एपल और रेड एपल बेड़ देखने के लिए आये थे और पहले भी समंद्ध में आपसे बात कित हुई थी फोन के और मैंने दोनों का अंतर भी देखा है ग्रीन एपल जो है कि उसमें मिठास कम होती है इस डेड एपल में मैंन नस्पत यह पका हुआ नहीं है डेड एपल आज तो 19 तरीके जनवरी का 19 तरीके आज और यह तो हम जनुरी का लास्ट है हर्वेस्टिंग चालू करेंगे सो वही सबसे अभी छोटा ही है फल मैचियोर नहीं हुआ फिर भी आपको खाने खाके कैसा टेस्ट लगा है हमको यह अच्छा लगा ओके और इसका जो साथ 6-7 मैने का पौधा है वही सबसे हर पेड़ में कैसा इल्ड आया हुआ है और फल का लूक कैसा लगा है इसका बारे में कुछ बताई यह पौधा बतला रहे है कि जून में लगा है उस अनुरुप तो समय के अनुसार यह अच्छा लगाया जाता तो और भी अच्छा रहता है जबकि जो पेड़ जन्वारी फरबरी में लगाता तो इसमें हम लोग बोलते है जो 35-45 किलो मिनिमाम फ्रूटिंग मिलता है जून का हिसाब से जून मैना में लगाने का बाद में ज्यादा फल आ सकता तो आपको कैसा लगता है अबरी में लगाता तो 30-35 किलो को उपर आ सकता या नहीं 35 किलो नहीं तो 20-25 किलो आ जाना चाहिए था अभी आपको जो है कि फल के अनुसार हम तो जो सभी को बहुत है 15-20 किलो को उपर फल आया हुआ है हलां कि चोटा-चोटा है उसमें कैसा है पेर ग्रॉत किया है उस अन पेर में खड़ा हुआ है में देखा है आप कैसा फाल आया हुआ है गुच्छी में पूरा बोलिए जो कैसा लागा है इंड्या में कैसा यह क्वालिटी उपाएगा नहीं अच्छा लग रहा है यह अगर आप फरवरी में इसको निकालते हैं जब पक जाएगा तो ग्रीन एपल साइज का यह रेड एपल भी हो जाएगा ओके और मिठास तो काफी आच्छी है इसका अंदर का गुटली होता है कितना चोटा है उसके बना स्वायत ग्रीन एपल से चोटा है इसका गुटली आपका वैलेवल फीडवेक देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और कैसा लगा है इन्होंने बता दिया आप लोग सुना है काफी अच्छी प्रॉफिटेबल है यह इसको उपर आप भी काम कर सकते हैं इस वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जाहिए झाल